मार्ग दर्शनकरी नमस्कार केंद्रिय मंत्री मंदल के मेरे सहयोगी स्रीनितिन गड़करी जी प्यूज गोएल जी हर्दिपसी पूरी जी स्री सर्वानन सोनवाल जी स्री जोतिर अदित्य सिंधिया जी स्री अश्वीनी वैश्णव जी स्री राजकुमार सी जी अलग-अलग राज्य सरकारों के आदर्निय मुख्यमंत्री गण लेप्रिनन गवर्नर्स राज्य मंत्री मंडल के सदस्य उद्योग जगत के साथ ही अन्य महानुभाव और मेरे प्यारे भाई और भेनों आज दुर्गाष्ट मी है पूरे देश में आज शक्ती स्वरूपा का पूजन हो रहा है कन्या पूजन हो रहा है और शक्ती की उपास्रा के इस पुन्य अवसर पर देश की प्रगती की गती को भी शक्ती देने का शुबकार्य हो रहा है ये समय भारत की आज़ादी के 75 वर्ष का है आज़ादी के अमरित काल का है आत्मन निर्भर भारत के संकल्प के साथ हम अगले 25 वर्षों के भारत की बुनियाद रच रहे हैं पी एम गती सिक्ती नेशनल मास्टर प्लान भारत के इसी आत्मबल को आत्मविश्वास को आत्मनिर्भरता के संकल्प तक ले जाने वाला है ये नेशनल मास्टर प्लान 21 सदी के भारत को गती शक्ती देगा नेक्स जनरेशन इंफ्रास्टर्टर और मल्टी मोडल कनेक्टिविटी को इस नेशनल प्लान से गती शक्ती मिलेगी इंफ्रास्टर्टर से जुड़ी सरकारी नीतियों में प्लानिंग से लेकर एग्जिकुशन तक को ये नेशनल प्लान गती शक्ती देगा सरकार के प्रोजेक्स ताय समय सीमा के भीतर पूरे हो इसके लिए ये गती शक्ती नेशनल प्लान सही जानकारी और सटीक मारदर्शन करेगा गती शक्ती के इस महा अभियान के केंद्र में है भारत के लोग भारत की इंडिस्ट्री भारत का व्यापार जगत भारत के मेनिफेक्टरर्स भारत के किसान, भारत का गाउं ये भारत की वरतमान और आने वाली पीडियों को 21 सदी के भारत के निर्मान के लिए नई उरजा देगा उनके रास्ते के अवरोद समाप्त करेगा ये मेरा सौभाग्य है कि आज के इस पावन दीन में पी-एम गतिशक्ती नेस्टर प्लान इसका शुभारम करने का मुझे अवसर मिला है साथियों आज ही यहाँ प्रगती मैदान में बन रहे International Exhibition Come Convention Center के चार प्रदर्शनी हौल का लोकारपन भी हुआ है दिल्ली में आधुनिक इंफ्रा से जुड़ाई ये भी एक एहम कदम है ये Exhibition Centers, हमारे MSMEs, हमारे Handicraft, हमारे कुटिरुद्योग को अपने प्रोडर्स दुनिया भर के बाजारों के लिए सोकेस करने ग्लोबल मार्केट तक अपनी पहुँच बढ़ाने में बहुत बड़ी मदद करेंगे मैं दिल्ली के लोगों को, देश के लोगों को बहुत बढ़ाई देता हूँ, शुब कामनाई देता हूँ साथियों हमारे यहां दसकों तक सरकारी व्यवस्ताओं ने जिस तरह काम किया है उस वज़र से सरकारी शब्द आते ही लोगों के मन में आता था खराब कॉलिटी, काम में बरसों की देरी, बेवज़र रुकावटे, जनता के पैसे का अपमान मैं अपमान इसलिए कह रहा हूँ, क्योंकि जो टैक्स के रुप में देश की जनता सरकार को देती है उस पैसे का इस्तमाल करते समय सरकारों में ये भावना ही नहीं होती थी कि एक भी पैसा बरबाद नहीं होना चाहिए हरे को लगता है अरे यार ऐसे ही चल रहा है चलने दो, चलता है क्या है देश वासी भी अब्यस्त हो गए थे कि देश ऐसे ही चलेगा वो परिशान होते थे, दूसरे देशों की प्रगति देख उदास होते थे और इस भावना से भर गए थे कि कुछ बदल नहीं सकता था जैसा अभी हम वीडियो में भी देख रहे थे हर जगा नजर आता था वर्क इन प्रोग्रेस वर्क इन प्रोग्रेस लेकिन वो काम कभी पूरा होगा भी या नहीं समय पर पूरा होगा या नहीं ये लेकर कोई विश्वास जनता के मन में नहीं था वर्क इन प्रोग्रेस का बौर्ड एक तरह से अविश्वास का प्रतिक बन गया था ऐसी स्थिति में देश प्रगति कैसे करता प्रगति भी तभी मानी जाएगी जब उसमें गती हो गती के लिए एक अधीरता हो गती के लिए एक सामुहिक प्रयास हो आज 21 सदी का भारत सरकारी व्यवस्ताओं की उस पुरानी सोच को पीछे छोड़कर आगे बढ़ रहा है आज का मंत्र है विल फर प्रोग्रेस वर्क फर प्रोग्रेस विल्द फर प्रोग्रेस प्लान फर प्रोग्रेस प्रैफरंस फर प्रोग्रेस हमने ना सिर्फ प्रयोजनाओं को तए समय सिमा में पुरा करने का वर्क कल्चर नविखशित किया बल्कि आज समय से पहले प्रोजेक्ट पुरे करने का प्रयास हो रहा है अगर आज भारत आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्र के निर्मान के लिए जादा से जादा इन्वेस्ट्मेंट करने के लिए प्रतिबत है तो वही आज का भारत हर वो कदम बे उठा रहा है जिससे प्रोजेक्ट में देरी ना हो रुकावटे ना आए कम समय पर पूरा हो साथियों देश का सामान्य मानवी एक छोटा सा भी घर बनाता है तो उसके लिए बकाइदा प्लानिंग करता है कोई बड़ी उनिवर्सिटी बनती है कोई कॉलेज बनाता है तो भी पूरी प्लानिंग के साथ बनाए जाता है समय समय पर उसके विस्तार की गुंजाइश को भी पहले से ही सोच लिया जाता है और यह समय हर किसी का अनुभव है हर एक का यह अनुभव से आप गुजरे हैं लेकिन दुरभाग्य से हम भारत में इंफ्रास्ट्रक्टर से जुड़े प्रोजेक्स में कॉम्प्रिहेंसिव प्लानिंग से जुड़ी अनेक कमियां रोज मर्रा अनुभव करते हैं थोड़ा बहुत जहां हुआ भी है तो हमने देखा है कि रेलवे अपनी प्लानिंग कर रही है रोड टांसपर डिपार्टमेंट अपनी प्लानिंग कर रहा है टेलीकॉम डिपार्टमेंट की अपनी प्लानिंग होती है गैस नेटवर्क का काम अलग प्लानिंग से हो रहा है ऐसे ही तमाम डिपार्टमेंट अलग-अलग प्लान करते हैं हम सभी ने ये भी देखा है कि पहले कहीं सड़क बनती है सड़क बिल्कुल तयार हो जाती है और फिर कोई पानी वाला डिपार्टमेंट आएगा वो पानी की पाई पिलिस कोई खुदा ही कर देता है फिर पानी वाले पहुंच जाते हैं इसी प्रक्तरा काम होता रहता है ये भी होता है कि रोड बनाने वाले डिवाइडर बना देते हैं और फिर ट्रैफिक पुलिस कहती हैं कि इससे तो जाम लगा रहेगा डिवाइडर हटाओ कई चोनाये पर सरकिल बना दिया जाता है तो ट्राफिक सुचारू रूप से चलने में पजाए वहाँ अव्यवस्ता होने लगती है और हमने देश भर में ऐसा होते हुए देखा है इन परिस्तितियों के बीच जब सारे प्रोजेक्स को सिंक्रोनाइज करने की जरूरत पड़ साथियों इस जितनी भी दिक्कते हैं उसका मूल कारण यह है कि मैक्रो प्लानिंग और माइक्रो इंप्लिमेंटेशन जमीन आसमान का अंतर होता है अलग-अलग विभागों को पता ही नहीं होता कि कौन सा विभाग कौन सा प्रोजेक्स कहां शुरू करने की तहरी कर रहा है राज्यों के पांस भी इस तरह की जानकारी एड़वांस में नहीं होती है इस तरह के साहिलोस के कारण निर्णे प्रक्रिया भी प्रभावित होती है और बजट की भी बरबादी होती है सबसे बड़ा नुक्सान ये होता है कि शक्ती जूड़ने के बजाए शक्ती मल्टिप्लाइ होने के बजाए शक्ती विभाजित हो जाती है जो हमारे प्राइवेट प्लेयर्स है उन्हेंने भी ये ठीक ठीक पता नहीं होता कि बविश में यहां से सड़क गुजरने वाली है या यहां से कैनाल बनने वाली है या यहां कोई पावर स्टेशन लगने वाला है इस वज़ा से वो भी किसी छेत्र को लेकर, किसी सेक्टर को लेकर बहतर प्लान नहीं कर पाते हैं इन सारी दिक्कतों का हल पीयम, गतिसक्ति, नेस्ट्रल प्लान इससे ही निकलेंगा जब हम master plan को आधार मना कर चलेंगे तो हमारे resources का भी optimum utilization होगा साथियों हमारे देश में infrastructure का विशे जादा तर राजनितिक दलों की प्रात्विक्ता से दूर रहा है यह उनके गोष्णा पत्रभे में भी नजर नहीं आता है अब तो यह स्थित्य आ गई है कि कुछ राजनितिक दल देश के लिए जरूरी infrastructure के निर्मान पर आलोचना करने में गर्व करते हैं जबकि दुनिया में इस स्विकृत बात है कि sustainable development के लिए quality infrastructure का निर्मान एक ऐसा रास्ता है जो अनेक आर्थिक गतिविदियों को जन्व देता है बहुत बड़े पैमाने पर रोजगार का निर्मान करता है जैसे skilled manpower के बीना हम किसी क्षेत्र में आवश्चक परणाम नहीं प्राप्त कर सकते वैसे ही बहतर आधुनिक infrastructure के बीना हम चौत तरफा विकास नहीं कर सकते साथियों राज रितिक इच्छा सक्टी की कमी के साथ ही देश के infrastructure development को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचाया सरकारी विभागों के बीच आपसी तालमेल की कमी ने आपसी खिंचतान ने राज्यों में भी हमने राज्य सरकारों और स्थानिय निकारों के बीच इस विशे पर तनाव होते देखा है इस वज़ा से जो प्रोजेक्ट देश की economic growth को बढ़ाने में मददगार होने चाहिए थे वही प्रोजेक्ट देश के विकास के सामने एक दिवार बन जाते हैं समय के साथ बरसों से लटके हुए प्रोजेक्ट अपनी प्रासंगिक्ता अपनी जरुरत भी खो देते हैं मैं जब 2014 में यहां दिल्ली एक नई जिम्मेवारी के साथ आया तो भी ऐसो सेंकडो प्रोजेक्ट से जो दसकों से लटके हुए थे लाखो करोर डुपिये के ऐसे सेंकडो प्रोजेक्ट की मैंने खुद समिक्षा की सरकार के सारे विभागों सारे मंत्रालों को एक प्रेटफॉर्म पर लाकर खड़ा कर दिया सारी रुकावटों को दूर करने का प्रयास किया मुझे संतोस है कि अब सबका ध्यान इस और गया है कि आपसी तालमेल की कमी की वज़र से परियोजनाओं में देरी ना हो अब होल अब गवर्मेंट एप्रोच के साथ सरकार की सामुईक शक्ति योजनाओं को पूरा करने में लग रही है इसी वज़र से अब दसकों से अधुरी बहुत सारी परियोजनाएं पूरी हो रही है साथियों पी-एम गती शक्ति अब ये सुनिस्टित करेगी कि 21 सदी का भारत इंफ्रांस्ट्रक्टर प्रोजेक्ट में कोडिनेशन में कमी की वज़र से ना पैसे का नुकसान उठाएं और ना ही समय गवाएं पी-एम गती शक्ति नेशनल मास्टर प्लान के तहट रोड से लेकर रेलिवे तक एविएशन से लेकर के एगरी कल्चर तक विबिन्न मंत्रालयों को विभागों को इससे जोड़ा जा रहा है हर बड़े प्रोजेक्ट को हर डिपार्टमेंट को सही जानकारी सटिक जानकारी समय पर मिले इसके लिए टेकनलोजी प्लेटफर्म भी तयार किया गया है आज यहां कई राज्य के मुख्यमंत्री और राज्यों के अन्य प्रतिनिदी भी जुड़े हैं मेरा सभी से आग्रह है कि जल्द से जल्द आपके राज्य भी PM गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लांट से जूड़कर अपने राज्य की योजनाओं को गति दे इससे राज्य के लोगों का भी बहुत लाब होगा साथियों PM गतिशक्ती मास्टर प्लांट सरकारी प्रोसेस और उससे जुड़े अलग-अलग स्टेकॉलर्स को तो एक साथ लाता ही है ये ट्रांस्पोर्टेशन के अलग-अलग मोर्स को आपस में जोडने में भी मदद करता है ये होलिस्टिक गवर्नेंस का विस्तार है अब जैसे गरीबों के गर से जुड़ी योजरा में सिर्फ चार दिवारी नहीं बनाई जाती बलकि उसमें टॉयलेट, बिजली, पानी, गैस, कनेक्शन भी साथ ही आता है ठीक वैसा ही विजन इसमें इंफ्रास्ट्रक्टर के लिए भी है अतीत में हमने देखा है कि उद्योगों के लिए स्पेशल जोन का ऐलान तो किया जाता था लेकिन वहां तक कनेक्टिविटी या फिर बिजली, पानी, टेलीकॉम पहुँचाने में गंबिरता नहीं दिखाई जाती थी साथियों ये भी बहुत सामाने बात थी कि जहां सबसे ज़्यादा माइनिंग का काम होता है वहां रेल कनेक्टिविटी नहीं होती थी हम सभी ने ये भी देखा है कि कहीं पॉर्ट होते थे तो पॉर्ट को सहर से कनेक्ट करने के लिए रेल या रोड की सुविधाओं का अभाव होता था ऐसी ही वज़ों से भारत में प्रोडक्शन कॉस्ट बढ़ती रही है हमारे एक्सपोर्ट की कॉस्ट बढ़ती रही है हमारा लॉजिक्स्ट्रिक कॉस्ट बहुत ज़्यादा रहा है निशित तोर पर ये आत्म निर्भर भारत के निर्मान में बहुत बड़ी रुकावट है एक स्टडी है कि भारत में लॉजिक्स्टिक कॉस्ट जीडीपी का करीब करीब थर्टीन परसंट है तेरा प्रतिशत है दुनिया के बड़े तेज़ों में ऐसी स्थिती नहीं है ज्यादा लॉजिक्स्टिक कॉस्ट की वज़े से भारत के एक्सपोर्ट की कम्पिटिटिवनेज बहुत कम हो जाती है जहां प्रोडक्शन हो रहा है वहां से पोर्ट तक पहुँचाने का जो खर्च है उस पर ही भारत के एक्सपोर्टर्स को लाखों करोड रुपिये खर्च करने पड़ते हैं इस वज़े से उनके प्रोड़क्त की किमत भी बेतहासा बढ़ जाती है उनका प्रोड़क्त दूसरे देशों के मुकाबले बहुत महंगा हो जाता है एक्रिकल्टर के छेतन में भी इस वज़े से हमारे किसानों को बहुत जादा नुक्सान उठाना पड़ता है इसलिए आज समय की माग है कि भारत में सीमलेस कनेक्टिविटी बढ़े लास्ट माइल कनेक्टिविटी और मजबूत हो इसलिए यह पी एम गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान बहुत बड़ा और बहुती महत्वपूर्ण कदम है इस दिशा में आगे जाने बढ़ने पर हर प्रकार का इंफ्रास्ट्रक्चर दूसरे इंफ्रास्ट्रक्चर को सपोर्ट करेगा उसका पूरग बनेगा और मैं समझता हूँ हर कारण हर स्टेक होल्डर को भी हर ज्यादा और ज्यादा उत्सा से इससे जुनने की प्रेणा मिरेगी साथ को पी एम गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान देश की पॉलिसी मेकिंग से जुड़े सबी स्टेक होल्डर को इन्वेस्टर को एक एनालिटिकल और डिसिजन मेकिंग टूल भी देगा इससे सरकारों को प्रभावी प्लानिंग और पॉलिसी बनाने में मदद मिलेगी सरकार का अनावश्य खर्च बचेगा और उद्यमियों को भी किसी प्रोजेक्ट से जुड़ी जानकारी मिलती रहेगी इससे राज्य सरकारों को भी अपनी प्राक्तिक ताय करने में मदद मिलेगी जब ऐसा डेटा बेस मेकनेजम देश में होगा तो हर राज्य सरकार निवेशकों के लिए टाइम बाउंड कमिट्मेंट दे पाएगी इससे इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन के रूप में भारत की बढ़ती साग को नई बुलन्दी मिलेंगी नए आयाम मिलेगा इससे देशवाचियों को कम कीमत में बहतरीन क्वालिटी मिलेगी युवाओं को रोजगार के लिए नए अवसर मिलेंगे साथियों देश के विकास के लिए ये बहुत जरूरी है कि सरकार के इंफ्रास्टेक्टर से जुड़े सभी विभाग एक दुसरे के साथ बैठे एक दुसरे की कलेक्टिव पावर का इस्तमयाल करे बीते वर्षों में इसी एप्रोच ने भारत को अभूत पुर्वक गति भी दी है पिछले सत्तर वर्षों की तुलना में आज भारत पहले से कहीं ज़्यादा स्पीड और स्केल पर काम कर रहा है चाथियों भारत में पहली इंटरस्टेट नेचरल गेस पाइपलाइंग 1987 में 1987 में कमिशन हुई थी इसके बाद साल 2014 तक याने 27 साल में देश में 15,000 किलोमेटर नेचरल गेस पाइपलाइन बनी आज देश भर में 16,000 किलोमेटर से ज़्यादा नई गेस पाइपलाइन पर काम चल रहा है ये काम अगले 5-6 वर्षों में पुरे होने का लक्ष है यानि जितना काम 27 वर्षों में हुआ हम उससे ज़्यादा काम उसके आदे समय में करने का लक्ष लेकर चल रहे है काम करने की यही रफ्तार आज भारत की पहचान बन रही है 2014 के पहले के 5 सालों में सिरफ 1,900 किलोमेटर रेल लाइनों का दोहरी करन होता था बीते साथ वर्षों में हमने 9,000 किलोमेटर से ज़्यादा रेल लाइनों की डबलिंग की है कहां उननीस और कहां साथ हजार 2014 से पहले के 5 सालों में सिरफ 3,000 किलोमेटर रेल लाइनों का बिजली करन हुआ था बीते साथ वर्षों में हमने 24,000 किलोमेटर से भी अधिक रेल लाइनों का बिजली करन किया कहां 3,000 कहां 24,000 2014 के पहले लगबग 200,000 किलोमेटर ट्रेक पर ही मेटरो चल नहीं थी आज 700 किलोमेटर तक मेटरो का विस्तार हो चुका है और 1,000 किलोमेटर नए मेटरो रूट पर काम चल रहा है 2014 के पहले पात सालों में सिर्फ साथ पंचायतों को ही 60 पंचायतों को ही ऑप्टिकल फाइबर से जोड़ा जा सका था बीते साथ वर्सों में हमने डेड़ लाग से अधीक ग्राम पंचायतों को अप्टिकल फाइबर से कनेक कर दिया है कनेक्टिविटी के पारंपारिक माध्यमों के विस्तार के साथ साथ इनलेंड वाटरवेज और सी प्लेंज नया इंफ्रास्ट्रेक्टर भी देश को मिल रहा है 2014 तक देश में सिरफ पांच वाटरवेज थे आज देश में 13 वाटरवेज काम कर रहे हैं 2014 से पहले हमारे पॉर्ट्स पर बेसल टर्न अराउंड टाइम 41 अवर 41 गंटे से भी जानदा था अब ये घटकर 27 गंटे प्रह गया है इसे और कम करने का प्रयाज भी किया जा रहा है साथ योग कनेक्टिविटी के अलावा जरूरी दूसरे इंफ्रासेक्टेर के निर्मार को भी नई रप्तार दी गई है बिजली की प्रोडक्शन से लेकर ट्रांस्मिशन के पूरे नेटवर्क को ट्रांस्फर्म किया गया है वन नेशन वन पावर ग्रीड का संकल्प सित्ध हो चुका है 2014 तक देश में जहां तीन लाग सर्किट किलोमेटर पावर ट्रांस्मिशन लाइन्स थी वहीं आज ये बढ़कर सबाद चार लाग सर्किट किलोमेटर से भी जादा हो चुकी है न्यू एंड रिन्यूरबल एनर्जी के मामले में जहां बहुत ही मार्जिनल प्लेयर थे वहीं आज हम दुनिया के टॉप पाँच देशों में पहुँच चुके हैं कि 2014 के इंस्टॉल केपेसिटी से करीब करीब तीन गुना केपेसिटी यानि सो गिगावर्ट से ज्यादा भारत हासिल कर चुका है साथियों आज देश में एवियेशन का आधुनिक इकोसिस्टम विक्सित करने पर तेजी से काम हो रहा है एयर कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए देश में नए एयरपोर्ट के निर्माण के साथ ही हमने एयर स्पेस को भी और ज्यादा खोल दिया है बिते एक दो वर्षों में ही सो से ज्यादा एयर रूट्स की समिक्षा करने उनकी दूरी गटाई गई है जिन खेत्रों के उपर से पैसेंजर फ्लाइट्स के उड़ने पर पाबंदी थी उसे भी हटाया गया है इस एक फैसले से बहुत से सहरों के बीच एयर टाइम कम हुआ है उड़्यान का समय कम हुआ है एवियेशन सेक्टर को मजबूती देने के लिए नई MRO पॉलिसी बनाना है जिस GST काम पुरा करना हो पाइलर्स की ट्रेनिंग की बात हो इन सभी पर काम किया गया है साथियों ऐसे ही प्रयासों से देश को विश्वास हुआ है कि हम तेज गती से काम कर सकते हैं बड़े लक्ष बड़े सपने भी पूरे हो सकते हैं अब देश की अपेक्षा और आकांख्षा दोनों बढ़ गई हैं इसलिए आने वाले तीन चार वर्षों के लिए हमारे संकल पे भी बहुत बड़े हो गए हैं अब देश का लक्ष है लॉजिक स्टिक्स कॉस को कम से कम करना रेलिवे की कारगो क्षमता बढ़ाना पॉर्ड कारगो कैपेसिटी बढ़ाना टर्न एराउंड टाइम को कम करना आने वाले चार पांच साल में देश में कुल मिला कर दोसो से जादा एरपोर्ट हैलिपेड और वाटर एरोड्राम बनकर तैयार होने जा रहे हैं अभी जो 19,000 किलोमेटर के करीब का हमारा गैस पाइपलाइन नेट्वर्क है उसे भी बढ़ा कर लगबग दो गुना किया जाएगा साथियों देश के किसानों और मच्वारों की आए बढ़ाने के लिए प्रोसेसिंग से जुड़े इंफ्रास्रेक्टर को भी तेजी से विस्तार दिया जा रहा है 2014 में देश में सिर्फ दो मेगा फुड़ पार्क से आज देश में 19 मेगा फुड़ पार्क काम कर रहे हैं अब इनकी संख्या 40 से अधिक तक पहुँचने का लक्ष है बीते साथ सालों में फिशिंग क्लस्टर्स, फिशिंग हार्बर और लेंडिंग सेंटर्स की संख्या 40 से बढ़कर 100 से अधिक तक पहुँच चुकी है इसमें दो गुना से ज़्यादा की वृद्धी करने का लक्ष लेकर हम चल रहे हैं साथ क्यों, डिफेंस सेक्टर में भी पहली बार व्यापक प्यास हो रहा है अभी तामिलनाडू और यूपी में दो डिफेंस कोरिडोर पर काम चल रहा है electronics और IT manufacturing में आज हम तेजी से अग्रणी देशों में शामील हो रहे हैं एक समय हमारे यहाँ पांच manufacturing cluster थे आज 15 manufacturing cluster हम तयार कर चुके हैं और इसे भी दो गुना तक वृद्धी का target है बीते सालों में चार industrial corridor सुरू हो चुके हैं और अब ऐसे corridors की संख्या को एक दर्जन तक बढ़ाया जा रहा है साथियों आज सरकार जिस approach के साथ काम कर रही है उसका एक उधारण plug and play infrastructure का निरमार भी है अब देश की industry को ऐसी सुविदाय देना का प्रयास है जो plug and play infrastructure से युक्त हो यानि देश और दुनिया के निवेशकों को सिर्फ अपना system लगाना है और काम शुरू करना है जैसे greater noeda के दादरी में ऐसी ही integrated industrial township तैयार हो रही है इसको पुर्वी और पस्तिमी भारत के ports से dedicated freight corridor से जोड़ा जा रहा है इसके लिए यहां multi-modal logistic hub बनाया जाएगा इसी के बगल में multi-modal transport hub बनेगा जिसमें state-of-the-art railway terminus होगा जिसको inter-or inter-state bus terminus मिलेगा mass rapid transit system और दूसरी सुविदाओं से support किया जाएगा देश के अलग-अलग हिस्सों में ऐसी ही सुविदाओं के निर्मान से भारत दुनिया की business capital बनने का सपना साकार कर सकता है साथियों यह जितने भी लक्ष मैने गिनाये हैं यह लक्ष सामान ने नहीं है और इसलिए इनको हासिल करने के लिए प्रयास भी अभुद्पुर्व होंगे और इसके तरीके भी अभुद्पुर्व होंगे और इन्हें सबसे ज़्यादा ताकत PM गतिशिक्ती नेश्टनल मास्टर प्रांच से ही मिलेगी जिस प्रकार जैम तिनिती यानि जंदन आधार मोबाइल की शक्ती से देश में सरकारी सुविदाओं को तेजी से सही लाभार्थी तक पहुचाने में हम सफल हुए हैं PM गतिशक्ती इन्फास्टर के ख्षेतर में वैसा ही काम करने वाला है ये पुरे देश के इन्फास्टर की प्लानिवी से लेकर एक्जूकिशन तक एक होलिस्टिक वीजन लेकर आ रहा है एक बार फिर मैं सभी राज़े सरकारों को इससे जुड़ने के लिए आमंत्रित करता हूँ आग्रह भी करता हूँ ये समय जुड़ जाने का है आज हाजी के इस 75 वे वर्स में देश के लिए कुछ कर दिखाने का है इस कारकम से जुड़े हर व्यक्ति से मेरा यही आग्रह है यही मेरी उमीद है आप सभी को इस महत्रपूर कारकम में प्रधारली के लिए मैं आपका धन्यवाद देता हूँ और मुझे विश्वास है कि प्रधान मंत्री ग्रती शक्ति मास्टर प्लान प्राविट पार्टी भी उसको बहुत बारीकी से देखेगी वे भी इस से जुड़ करके अपनी भावी रणन नित्य ताय कर सकती है विकास के नए आयाम को छूँ सकती है मेरी आप सब को बहुत बहुत सुब कामना है देश वासियों को आज नवराट्री के पावन परपर शक्ति के इस उपासना के सबाये शक्ति स्टे की भगिरत कारे के लिए अनेक अनेक सुब कामनाओ देते हुए मेरी वानी को विराम देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद, शुब कामनाई अभार माननी प्रधान मंतरी जी, इस सौगात, इस शुरुवात के लिए, इस एतिहासिक शुरुवात के लिए, आपके शुदै से हम सब, हम देशवासी, हम भारती है, आपके शुदै से अभारती है.